आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक न्यूज़ जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है जानने के लिए कि 10 लोगों की मृत्यु हो गई जब उन्होंने प्रसाद ग्रहण किया कर्नाटका के एक टेंपल में, मंदिर में। और आप यहाँ देख सकते हैं वो पिक्चर मंदिर की। सी 10 लोगों की मृत्यु हो चुकी है और दस, साठ लोगों को हॉस्पिटलाइज्ड किया गया है जब उन्होंने प्रसाद ग्रहण किया जो कि बांटा जा रहा था Manorama temple Sulavadi, Hunsur taluk of Karnataka Chamarajanagar district on Friday. ये सस्पेक्टेड केस है फूड पॉइजनिंग का। द डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज़ ने कंफर्म किया है कि 10 लोगों की मृत्यु हो चुकी है और uh, इससे भी ज़्यादा मृत्यु और uh, होने की शंका है क्योंकि बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन है पेशेंट्स की। और डिवोटीज़ ने पार्टिसिपेट किया था रिचुअल्स में ahead of their visit to Om Shakti temple in Tamil Nadu. और uh, उसके बाद उनको चावलों का प्रसाद दिया गया uh, प्रसाद uh, के रूप में दोपहर में। और few of them immediately started throwing up. कुछ लोगों ने जल्द ही उसको uh, फेंक दिया और soon after almost those who had eaten it taken it ill. Okay, और ये क्या है, what it could be, it may be a pesticide. और डॉक्टर्स ने कंफर्म किया है after checking and they are trying to find out who did this and why. वो पता लगा रहे हैं और तहकीकात कर रहे हैं कि ऐसा क्यों हुआ। और जो सैंपल्स हैं वो एफएसएल लैब में भेजे गए। uh, चमरानगर एसपी धर्मेंद्र का ऑर्डर है कि इसकी इन्वेस्टिगेशन की जाए। एक्स ग्रेटिया अनाउंस्ड कि uh, क्या उनको uh, समाधान दिया गया। The government has announced the compensation of 5 lakh rupees to the family of deceased. और ये अनाउंस किया गया है चीफ मिनिस्टर एच डी कुमार स्वामी की तरफ से कि प्रॉब का ऑर्डर दिया गया है कि तहकीकात की जाए और पता लगवाया जाए कि ऐसा क्यों हुआ और किसने ये किया। Thank you so much friends. मुझे आशा है कि आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा।